now let's understand about candlestick pattern अब जब आप शेयर मार्केट में देखें कि कोई भी अगर आप ग्राफ देखते हो आपको कुछ इस तरीके से दिखते हैं आपको यहां पे candlestick दिखती है अब candlestick जब आपको समझ नहीं आता भी है यह है क्या चीज़ अब यहां पर बड़े ध्यान से देखिए आपको मैं बहुत easy language में समझानी के खुशिश करूँगा अभी इनके patterns भी होते हैं पर आप यह समझे पहले candlestick होती है यह जो आप एक stick देख रहे हो इसमें जो यह बीच वाला structure है इसे हम बोलते है body यह हो गई हमारी body और यह जो आप देख रहे हो यह डंडी यह आपे जो समझ आ गया कि बीच वाले को हम बोलते है body और उपर नीचे जो यह lines आ रही है इन्हें हम बोलते है विक अब इन्हें जो हम विक बोलते हैं इसे हम विक क्यों बोलते है और यह चीज है क्या देखो जो green color की candle होती है यह दिखाती है कि price उपर जा रहा है यह bullish candlestick है और जो red ह है वो bearish है bearish मतलब नीचे bull मतलब open आप देखिए जो body है इसका मतलब क्या है यह बताना चाहरे है जो price है वो हमारा कहां से open हुआ और कहां पे close हुआ हमारा जो price है वो यहां से open हुआ और वो price close होने से पहले यह जो आप कोई भी stick देखते हो candle stick यह अलग अलग time frames की sticks होती है आपको एक मिनिट का अलग दिखेगा candle stick pattern आपको पांच मिनिट की अलग stick दिखेगी इसका मतलब क्या हुआ जब आप graph पे जाके देखते हो आपको five minutes की आपको पूरा time frame के अंदर जब आप देख रहे हो तो उसका मतलब है जो एक stick है यह दिखा रही है कि एक मिनिट के candle stick represent करती है इसका मतलब क्या होता है कि जो आप यहां पर देख रहे हो इसका मतलब है प्राइज उपर गया यहां से open हुआ यहां पे close होने से पहले वह हाई यहां तक मार गया है so this is your wick are you getting it और वो नीचे कितना गया था वो यहां तक नीचे गया था तो यह आपकी एक candle stick complete होती है अब similarly जब bearish होती है यहां पे नीचे से price open नहीं होता अगर वो red है इसका मतलब है कि price उपर से नीचे गया है और अगर वो bullish है तो नीचे से उपर गया है तो open यहां से और close यहां पर होगा बड़ वो ऊपर कितना गया था वो high यहां तक गया था और low यहां तक गया था अगर आपको यह समझ आ गया well and good आप बिलकुल ठीक जा रहे हो यहां तक यह समझनी बहुत जरूरी थी अब इनके patterns भी होते हैं वह माने वाली वीडियो में discuss करेंगे अभ करना समझ आ गया आगे बढ़ते हैं